आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ नारियल के लड्डू की रेसिपी। बहुत ही सिंपल और बहुत झटपट बन जाते हैं। तो फिर चलिए देर नहीं करते और ये देख लेते हैं वीडियो। नारियल के लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सूखा नारियल का पाउडर लिया है और ये है दो कप और इसको हम डाल देंगे बाउल के अंदर। और इसके साथ ही मैंने लिया है यहाँ पे सूखा दूध का पाउडर आधा कप, इसको भी हम डाल देंगे नारियल के साथ ही। और साथ ही इसमें डाल देंगे डेढ़ कप दूध और इन सब चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स करके कम से कम पाँच मिनट तक के लिए छोड़ देना है, जिससे कि नारियल जो है वो अच्छे से फूल जाएगा, क्योंकि जितना अच्छे से फूलेगा उतने अच्छे ही नारियल के लड्डू आपके बनेंगे। अब कढ़ाई रखेंगे और जो नारियल हमने भिगो करके रखा था वो सारा का सारा हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे, लेकिन धीरे गैस पे भूनेंगे। और उसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे हरी इलायची का पाउडर। अब अच्छे से फिर से हमें मिक्स करना है और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे पिसी हुई चीनी। अब यहाँ पे मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे एक चम्मच देसी घी। अब हमें इसे ड्राई करना है अच्छे से, तो यहाँ ये ड्राई हो चुका है। अब इसे हम कढ़ाई में इसी तरह से रख करके छोड़ देंगे जिससे ठंडा हो जाएगा और जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसके लड्डू बनाएंगे। तो बस अब हमें लड्डू बनाने हैं और लड्डू बनाना बहुत ही आसान है। थोड़ा सा लेंगे हाथ में, इस तरह से घुमाएंगे और उसके बाद उसे सूखे नारियल में दोबारा से कोट करके उसे रख देंगे। बस ये सिंपल सा ही तरीका है लड्डू बनाने का। अब यहाँ पे लड्डू बड़ा या छोटा आपको जैसा बनाना है आप बना लीजिएगा। और बस ये लड्डू इसी तरह से बनाए जाते हैं। ये लड्डू बहुत जल्दी भी बन जाते हैं। बस आपको नारियल को भिगो करके रखना है और उसके बाद आपके लड्डू कभी भी आपका अगर मन कर रहा है ना तो आप इस तरह से बना के खाइए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो कोकोनट लड्डू का तो इसे लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में।